नमस्कार, आज के इस लेक्चर में आपका स्वागत है। और आज हम लोग बात करेंगे Ransomware पे। तो पिछले क्लास में हम लोग ने मैलवेयर पे बात किया था और उसमें देखे थे कि मैलवेयर कितने तरह का होता है, कितने टाइप का होता है। उसी में से एक टाइप हमारा क्या है, Ransomware. तो इस क्लास में आज हम लोग जानेंगे कि Ransomware क्या है, यह कैसे इंस्टॉल होता है और इंस्टॉल होने के बाद क्या करता है। तो देखते हैं, अगर शाब्दिक अर्थ की बात करें तो Ransomware शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है। रैंसम शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला जो आप लोग का है रैंसम और दूसरा वेयर। यहाँ रैंसम का अर्थ है फिरौती। रैंसम का अर्थ क्या है? फिरौती। जैसे आप लोग सुने होंगे, बच्चा लोग को किडनैप कर लेता है या किसी को भी किडनैप करने के बाद फिरौती मांगा जाता है, पैसा मांगा जाता है। और जो दूसरा है वह है बेयर, जिसका अर्थ होता है सॉफ्टवेयर। पहला शब्द से आप लोग का क्या है? फिरौती, और दूसरा शब्द से है सॉफ्टवेयर। इस तरह Ransomware का अर्थ हुआ फिरौती मांगने वाला सॉफ्टवेयर। क्या? फिरौती मांगने वाला सॉफ्टवेयर, अर्थात ऐसा सॉफ्टवेयर या कंप्यूटर प्रोग्राम जो फिरौती की मांग करता है Ransomware कहलाता है। या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि वैसा प्रोग्राम या वैसा सॉफ्टवेयर जिसका इस्तेमाल कर हैकर्स यूजर से पैसे के डिमांड करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। Ransomware असल में एक खतरनाक कंप्यूटर मैलवेयर है। देखिए, मैलवेयर का अर्थ ही होता है कि वैसा जो आपके कंप्यूटर को हार्म करे, जो फ़ोन या कंप्यूटर के सिस्टम में घुसकर उस पर कब्जा कर लेता है। जैसे आप लोग देखे होंगे कि बैंक में अगर चोर घुस जाता है तो क्या करता है, पूरे बैंक पर कब्जा कर लेता है। तो उसी तरह से यहाँ पर है कि अगर आप लोग का Ransomware सॉफ्टवेयर अगर आपके कंप्यूटर पे इंस्टॉल हो गया तो वो पूरे कंप्यूटर पे कब्जा कर लेगा और पूरे एक्सेस अपने नियंत्रण में कर लेता है। जब तक आपके कंप्यूटर में मैलवेयर नहीं है तब तक आप उसके ऑनर हैं, लेकिन जैसे ही मैलवेयर कंप्यूटर में आ गया, यानी Ransomware सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम इंस्टॉल हो गया, तो उसमें क्या होता है, विक्टिम को डेटा एक्सेस करने से रोक देता है। आप अपने कंप्यूटर के डेटा को एक्सेस नहीं कर सकते हैं, जिससे कि ना तो विक्टिम अपने फ़ोन या कंप्यूटर में लॉगिन कर पाता है और ना ही अपने डेटा को एक्सेस कर पाता है। तो यह सॉफ्टवेयर का काम क्या है कि उस पर अपना कंट्रोल स्थापित कर लेना, यानी उस केस में आपका कंट्रोल कुछ भी नहीं होगा आपके कंप्यूटर पे या मोबाइल पे।
उदाहरण के तौर पे समझ लेते हैं कि आप कंप्यूटर को ऑन किए और डी ड्राइव में गए या किसी भी ड्राइव में गए, किसी फोल्डर को ओपन करना चाहते हैं, अब वो फोल्डर आपसे ओपन नहीं हो रहा। आप लाख प्रयास किए लेकिन आपका फोल्डर ओपन नहीं हुआ, या कोई फाइल ओपन करना चाह रहे हैं लेकिन फाइल ओपन हो ही नहीं रहा है, तो उस केस में आपको समझ में आ जाना चाहिए कि आपके कंप्यूटर में मालवेयर यानी रैनसमवेयर इंटर कर चुका है। तो कभी-कभी क्या होता है कि मैसेज नहीं भी देता है, और लेकिन ज़्यादातर केसेस में क्या होता है उसके स्क्रीन पे एक मैसेज दिखाई देता है, यानी आपके कंप्यूटर पे अपना वर्चस्व स्थापित करने के बाद उस पर एक मैसेज छोड़ता है जिसमें हैकर की तरफ से यह चेतावनी दी जाती है कि आपका सिस्टम हैक हो चुका है। क्योंकि फिरौती का मांग होगा कैसे, आप अपने कंप्यूटर पे एक्सेस कर रहे हैं लेकिन आपका कंप्यूटर एक्सेस आपसे नहीं हो रहा है, तो अगर जब तक मैसेज नहीं आएगा तब तक समझ में नहीं आता है। जैसे कोई भी घर से अगर गुम हो गया तो सबसे पहले आप लोग क्या करते हैं, तलाश करते हैं, खोजते हैं, आज खोजे कल खोजे। लेकिन अगर वह किडनैप हो चुका है तो देखिएगा कि कुछ समय अंतराल के बाद आपके पास एक फ़ोन आ जाता है कि ये हमारे कब्जे में है। तो उसी तरह यहाँ पर भी होता है कि आपके कंप्यूटर को कंट्रोल करने के बाद आपको हैकर क्या करेगा, तो एक चेतावनी देगा आ, और यह बताएगा कि इसका एक्सेस हमारे पास है। जैसे बोलता है ना कि ये आदमी हमारे पास है, उसी तरह से यहाँ पर हैकर क्या बोलता है, आपके कंप्यूटर का एक्सेस हमारे पास है। अगर आप अपने डेटा को सही सलामत वापस चाहते हैं, यानी अगर आप चाहते हैं कि आपका डेटा आपको उसी हालत में मिले जिस हालत में वह था, आ, तो इतने पैसे दे दीजिए। और आज के डेट में पैसा मांगना बहुत आसान है, क्यूआर कोड है, बहुत तरह का ऑनलाइन फैसिलिटी है, वरना हम आपके पर्सनल डेटा को लीक कर देंगे। यानी धमकी में यह भी लिखता है कि हम आपके पर्सनल डेटा को लीक कर देंगे, सिस्टम को क्रैश कर देंगे, और इस तरह विक्टिम को मजबूर मजबूरन पैसा देना पड़ता है। तो एक तरह से कहा जाए कि जिस तरह से किडनैपिंग का कार्य होता है उसी तरह से यहाँ पर क्या होता है, रैनसमवेयर कार्य करता है। यह सॉफ्टवेयर इसी तरह का, यानी जब आपके कंप्यूटर में कभी भी हैकर का मैसेज आ जाए और इस तरह का पैसा मांगे जिसमें धमकी में हो कि पर्सनल डेटा लीक कर देंगे, सिस्टम क्रैश कर देंगे या कुछ भी, तो उस केस में जिसके पास इंपॉर्टेंट डेटा होता है, जैसे मान लेते हैं कि कोई सीए है, उसके पास 50 कंपनी का डेटा है और इस तरह से उसका कंप्यूटर एकाएक एक्सेस को एक्सेस नहीं होने दे रहा है, तो वैसे लोग मजबूरन में पैसा देते हैं। और यह भी कोई ज़रूरी नहीं है कि पैसा देने के बाद आपके डेटा ओरिजिनल वापस मिल ही जाए। कभी-कभी क्या होता है कि पैसा भी ले लेते हैं और डेटा भी वापस नहीं करते हैं।
तो मिला जुला के Ransomware को समझना है तो आपको किडनैपिंग का केस को समझना होगा। अब दूसरी बात है कि यह Ransomware कैसे फैलता है। अब आप इसके बारे में, चूँकि आप ही के मिस्टेक से यह Ransomware फैलेगा, तो हम हमसे क्या मिस्टेक नहीं हो जिसके कारण Ransomware हमारे कंप्यूटर में नहीं आए, इसी के बारे में हम लोग आगे जानते हैं। Ransomware असल में स्पैम और फिशिंग है। यह क्या है? स्पैम और फिशिंग है के जरिए फैलता है। यानी हैकर आपको एक लिंक भेजता है। इस केस में अगर आपके कंप्यूटर में Ransomware इंस्टॉल कराना है तो आपको क्या करेगा, एक लिंक भेजता है और उस पर क्लिक करने के लिए कहता है। अब बात होता है कि लिंक अगर भेजेगा तो हम क्लिक क्यों करेंगे, तो इसका भी जवाब आप सुन लीजिए। आप उस लिंक के साथ एक ऐसा मैसेज होता है जिससे आपको लगता है कि आपको कुछ बेनिफिट होने वाला है। उदाहरण के तौर पे समझ सकते हैं कि आपके कंप्यूटर, आपके मोबाइल पे या आपके कंप्यूटर पे मैसेज आए कि इस मैसेज को पाँच लोगों के साथ फॉरवर्ड कीजिएगा तो आपको पचास जी बी डेटा फ्री में मिलेगा। तो यहाँ पचास जी बी का जैसे ही हम लोग देखते हैं कि मुफ्त मिलेगा, पाँच क्या पंद्रह आदमी को फॉरवर्ड करने के लिए तैयार हो जाते हैं। या बोलेगा इसको इंस्टॉल करने से आपको ये बेनिफिट होगा। जैसे आज के डेट में लोग antivirus परचेज करना नहीं चाहते, वह चाहते हैं कहीं से भी हमारा एंटी फ्री का antivirus मिल जाए। हो सकता है एक ऐसा ही मैसेज हो कि यह फ्री का antivirus है, इसको इंस्टॉल करने से आ, आपको कोई भी चार्ज नहीं लगेगा और आपके सारे वायरस रिमूव हो जाएंगे। तो आप अपने लालच के चक्कर में उस लिंक पर क्लिक करेंगे और उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल भी कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करते हैं, एक फर्जी वेबसाइट, एक मेथड तो वो हो गया, दूसरा हो गया कि आप जैसे ही लिंक पर क्लिक करते हैं एक फर्जी वेब पेज पर पहुंच जाते हैं। यहाँ आपको कोई ना कोई ऐप या सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए कहता है। यही चीज़ हो गया कि हो सकता है कि कोई antivirus सॉफ्टवेयर या अगर गेम से आप रिलेटेड हैं तो आपको बोल दे कि ये फ्री में गेम आपको मिल रहा है, तो उस केस में आप लोग क्या कीजिएगा, उस सॉफ्टवेयर को या उस ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं बिना सोचे समझे, जो कि असल में एक Ransomware होता है। और जो एक्चुअल में क्या होता है, जो मैसेज लिखा हुआ रहता है वो ओरिजिनल नहीं होता है, उसके जगह पर क्या होता है, Ransomware होता है। इसलिए जैसे ही आप इसे डाउनलोड करते हैं यह अपना कमाल दिखाना शुरू कर देता है और आपके सिस्टम पर कब्जा कर लेता है। उसके बाद आप माथा पकड़ लीजिएगा कि क्यों इंस्टॉल किए, क्योंकि जैसे ही वो एक बार इंस्टॉल हो जाएगा ना, आप उसमें ना ही फाइल को डिलीट कर सकते हैं, ना ही फाइल को कॉपी कर सकते हैं, ना किसी भी चीज़ को ओपन कर सकते हैं। बस इतना ही आप एक्सेस वो देता है जिससे आपको ये समझ में आ जाए कि आपका कंप्यूटर हैक हो चुका है और आपका डाटा अब खतरा में है। तो उस केस में आपके लिए एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना होगा। और देखिए, एक तो उस तरह से हो गया और दूसरा कैसे वो Ransomware आपके कंप्यूटर में भेजता है। कहता है इसके अलावा ईमेल भी खूब इस्तेमाल होता है। यानी एक तो वो हो गया कि लिंक भेजकर आपको वेब पेज पे किसी फर्जी वेब पेज पर भेज देगा, वहाँ से कोई सॉफ्टवेयर या ऐप इंस्टॉल करवा देगा, या आपके पास एक ईमेल भेजेगा, यानी ईमेल अटैचमेंट के रूप में एक कमांड प्रोग्राम भेज देता है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं यह आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाता है। तो अगर आप लोग देखे होंगे कि कोई ईमेल आए, बोले कि आपका नंबर पे यह प्राइज आया है, आप आ, इसको इंस्टॉल कर लें या फिर जो अटैचमेंट है उस पर क्लिक करके अपना नाम पता इंसर्ट करें। तो चूँकि प्राइज मिलता ही है, ऑब्वियसली कहीं प्राइज फंसता है, आपको ऐसा मैसेज आएगा कि जो आप लोग को ओरिजिनल प्रतीत होगा और उस ईमेल को जैसे ही आप ओपन करेंगे, उसके अटैचमेंट को ओपन करेंगे, वह क्या करेगा, सिस्टम में इंस्टॉल हो जाता है। क्योंकि आपका एक क्लिक कमांड का काम करता है। जैसे ही Ransomware आपके सिस्टम में घुसकर उसे लॉक कर देता है और जैसे ही वह इंस्टॉल होगा आपका कंप्यूटर क्या होगा, लॉक हो जाएगा और हो सकता है कि वो मैसेज आपके स्क्रीन पर डिस्प्ले करना शुरू कर दे। तो समझ में आ गया होगा कि Ransomware क्या है। तो Ransomware क्या है, एक प्रोग्राम है, कमांड प्रोग्राम है, या फिर आप लोग का क्या है, एक सॉफ्टवेयर है। यहाँ पर है ना, एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए बोलता है। तो रैंसम जिसका अर्थ क्या होता है, फिरौती मांगने वाला सॉफ्टवेयर। तो इस लेक्चर के बाद उम्मीद है आपको Ransomware के बारे में समझ में आ गया होगा। और अब इसके बाद आप किसी भी तरह के फर्जी वेबसाइट के लिंक को क्लिक नहीं करेंगे, कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर को डाउनलोड नहीं करेंगे, इंस्टॉल नहीं करेंगे जिसके बारे में आपको जानकारी नहीं है। तो यह जो Ransomware हमारे कंप्यूटर में आता है वह हमारी ही गलती के कारण आता है, हमारे लालच के कारण आता है, हम बिना जाने अगर एक्सेस करते हैं तो उसके कारण आ सकता है। तो यह हमारा क्या था, malware का एक टाइप था, यानी टोटल दस टाइप है जिसमें आज हम इसको फर्स्ट टाइप के बारे में बताए हैं। दूसरे लेक्चर में हम दूसरे टाइप के malware पे बात करेंगे, वह क्या है, कैसे काम करता है और कैसे हमारे कंप्यूटर पे आता है और क्या नुकसान पहुंचाता है। तो अगर लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें और अगर हमारे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लें ताकि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और एक रिक्वेस्ट भी है कि यह वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।